हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban group पर। दोस्तों, हमने पिछले कई माह से हमारे हाइड्रोपोनिक हाउस की विजिट नहीं करी थी और आज बारी है हमारे इस हाइड्रोपोनिक हाउस को विजिट करके देखने की कि हमारी क्या तैयारियां शुरू हुई है। अभी हम अगस्त माह के लास्ट वीक में है। अभी हमें बुआई चालू करनी थी, पर पिछले आठ दस दिन से जो बारिश हुई है उसकी वजह से हम कुछ नहीं कर पाए। फिर भी हमने कुछ चीज़ों को करा है, उसकी अब हम नोट लेते हैं। आइए चलते हैं पॉली हाउस के अंदर और देखते हैं हाइड्रोपोनिक सेटअप का क्या हाल है। तो आइए दोस्तों अंदर चलते हैं। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पर हमारी डीप वाटर कल्चर बकेट है। हमने इसको साफ करके रखा था और इन बारिश की वजह से आप देख सकते हो कि बकेट किस तरह भर गई है। ये सारी बकेट बारिश के पानी से कोई थोड़ी कोई ज़्यादा ऐसे भर गई है। अभी इसमें वाटर का लेवल करके न्यूट्रिशन मैनेज करके हमें इसमें बुआई चालू करनी होगी, पर इसके लिए हमारी नर्सरी नहीं लगी है तो हम सबसे पहले नर्सरी लगाने का काम करेंगे। आप देख सकते हो कि कंटिन्यूस बारिश की वजह से उसका फ्लोर कैसा हो गया है। काफ़ी सारी काई जमी हुई है, कई जगह अभी भी पानी भरा हुआ है। हमारे पूरे खेत में करीब आधे पौना फीट पानी भरा रहता था और उसी की वजह से ये आधा फीट ऊपर होने के बावजूद इसके अंदर पानी आ चुका है। ये रही हमारी ये जो एनएफटी और डीएफटी सिस्टम, जिसको हमने चालू नहीं किया और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अभी इस पर मिट्टी वगैरह लगा हुआ है, तो इसको अभी हमें सफाई करनी पड़ेगी और उसके बाद ही हम इसको चालू कर सकते हैं। एक सिस्टम को हमने सफाई कर दिया है, आप डिफरेंस देख सकते हो कि इसमें आप मिट्टी देख सकते हो और इसको हमने सफाई कर दिया है। तो इसको हम सबसे पहले चालू करेंगे और बारी बारी बाकी सिस्टमों को चालू करेंगे। दोस्तों इसके बाद आता है हमारा आ, ये वर्टिकल टॉवर। वर्टिकल टॉवर में हमने हल्दी बहुत लेट लगाई थी, पर अभी आप देख सकते हो कि इसमें जर्मिनेशन आना शुरू हो गया है। आप हर एक जगह ये ग्रीन शूट जो देख रहे हो वो हल्दी बाहर आ रही है, कहीं कहीं बड़ी आ गई है, बाकी ज़्यादातर जगह फुटान अभी शुरू हो रही है। तो इसको हमें न्यूट्रिशन वाला पानी अभी शुरू करना पड़ेगा और उसकी डिटेल मैं आपको जब न्यूट्रिशन वाला पानी बनाऊंगा तब दूंगा। दोस्तों इसी तरह हमारी ये जो मीडिया बकेट्स है वो भी आप देख सकते हो अभी खाली है, हमने इसकी सफाई कर ली है और ये आप देख सकते हैं कि क्ले बॉल्स को भी हमने साफ करके तैयार रखा है। दोस्तों यहाँ पे पानी अभी भी नहीं गया है। इसके साथ जो हुआ कि यहाँ पे जो बाहर का पानी आया उसकी वजह से हमारी जो सुरन जो बहुत ही अच्छी चल रही थी वो करीब करीब साफ हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि कुछ ही पौधे बचे हैं, कहीं नई फुटान भी है, पर पुराने पौधे लगभग इसमें ख़त्म हो चुके हैं। ये पानी का बैकफ्लो होने की वजह से। इसी तरह आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, हालांकि ये हल्दी फूटी नहीं थी तो अभी हल्दी फूट रही है, पर काफ़ी सारा नुकसान हो चुका है। दोस्तों आगे जाएंगे तो ये हमारी द ग्रो ट्रेस है, जिसमें हमने शकरकंदी लगाई है, जिसमें हमने टारो यानी कि अरबी के रूट लगाए हैं। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारा नुकसान इल्लियों ने कर दिया है। तो अभी थोड़ा धूप निकलते ही हमें इसमें नीम ऑयल का स्प्रे लेना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों ये हमारा अंजीर का पौधा आप देख सकते हो, और यहाँ पे जो ऊपर की साइड में हमारा अदरक है वो भी अभी अभी फूटना शुरू हुआ है, जो कि काफ़ी लेट है। तो देखते हैं अभी इसमें आगे क्या होगा। पर यहाँ पे शकरकंदी और जो रतालू की बेलें हैं वो अच्छी तरह आगे बढ़ रही है। दोस्तों एज यूजुअल एरोपोनिक टावर अभी चालू नहीं हुआ है, पर इस सीज़न में हम इसको ज़रूर से चालू करने वाले हैं पत्तेदार सब्जियों के साथ। तो ये था अभी हमारा कंडीशन। हमने बीच में सीड लगाने की कोशिश करी थी ट्रे में, पर हमारा जर्मिनेशन उतना अच्छा नहीं आया, इसलिए हम इसकी पूरी दोबारा बुआई करेंगे और एक बार पूरी बुआई ख़त्म होने के बाद इसमें सारे सिस्टमों को हम चालू करेंगे। तो दोस्तों आपको हमारा हाइड्रोपोनिक सिस्टम कैसा लगा मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा, और आने वाले समय में मैं हाइड्रोपोनिक सिस्टम में जो भी चीज़ें करूँगा उसकी एक एक चीज़ों की डिटेल आपसे शेयर करूँगा। जैसे कि हम मिर्च लगाने वाले हैं एनएफटी डीएफटी टावर में, हम पत्तेदार सब्जियां लगाएंगे डीएफटी और एनएफटी में, और इन डीडब्ल्यूसी में हम लगाने जा रहे हैं टमाटर, आधे में चेरी आधे में प्लेन वाले, और पीछे वाले सिस्टम में हम बैंगन वगैरह लगाएंगे। तो उसकी अपडेट मैं दूंगा। ये जो ट्रेज है इसमें हम कुछ कठोर वर्गीय सब्जियों को भी लगाने वाले हैं। तो दोस्तों आपको कैसा लगा मेरा ये नेट हाउस पॉली हाउस मुझे कमेंट में लिखकर बताइए, और यदि आपको ये अच्छा लगा है तो मुझे लाइक करिए, शेयर करिए वीडियो को, और आने वाले समय के लिए तैयार रहिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन रखिए, तभी इसमें जो भी सब्जी की बुआई करूँगा आप भी मेरे साथ वो बुआई कर सकते हैं। Happy growing.